तो बच्चों, इस वीडियो के अंदर हम करेंगे क्लास टेंथ के चैप्टर नंबर थर्टीन statistics की Exercise-13.1 का क्वेश्चन नंबर थ्री। तो इसमें दिया है the following distribution shows the daily pocket allowance of children of a locality. इसके अंदर हमें क्या बताया, ये नीचे एक डिस्ट्रीब्यूशन दिया है जिसके अंदर आपके आस पड़ोस में रहने वाले कुछ बच्चों की डेली की पॉकेट इनकम कितनी दी जाती है वो बताया गया है। The mean pocket allowance is rupees eighteen, और जो एवरेज हर बच्चे को पॉकेट मनी मिलती है उसका एवरेज कितना है एटीन, मतलब इसमें मीन हमें पहले से ही बता दिया। Find the missing frequency F, और हमें ये जो मिसिंग फ्रीक्वेंसी है एफ ये हमें बतानी है, मतलब उन्नीस से इक्कीस के बीच वाली जो पॉकेट मनी है वो कितने बच्चों को मिलती है, यहाँ पर ये एफ की वैल्यू आप निकाल कर बताइए। तो कैसे करेंगे इसको, इसके अंदर भी आपको वही चार्ट जो है पहले उस चार्ट को आप कंप्लीट करोगे, मीन की जगह पर मीन की वैल्यू रख दोगे एफ, और पूरे को सॉल्व करते चले जाओगे तो वहाँ से आपके पास एफ की वैल्यू आ जाएगी। कैसे सॉल्व करना मैं आपको बताता हूं अभी। तो सबसे पहले तो इसको वर्टिकली लिखोगे और उसके बाद देखोगे कि इसके अंदर कौन सा वाला मेथड लगाएं। तो देखो वैसे तो यहाँ पर जो, अ, क्लास मार्क जब हम बनाएंगे तो वो भी छोटा ही नंबर होगा, जिससे मल्टीप्लाई करनी है वो भी छोटा नंबर होगा, तो आप इसको डायरेक्ट मेथड से भी सॉल्व कर सकते हो। मैं डायरेक्ट मेथड से ही इसको बता रहा हूँ, आप चाहो तो एज्यूम्ड मीन वाला भी या स्टेप डेविएशन भी लगा सकते हो। तो पहले इसे वर्टिकली लिख लेते हैं। तो अब क्या करते हैं, इसके अंदर हमने ये वर्टिकल तो लिख लिए, इसमें नंबर ऑफ चिल्ड्रंस मतलब चिल्ड्रंस की जो फ्रीक्वेंसी है वो हमें दे रखी है, तो इसको हम लिखते हैं एफ आई। उसके बाद क्या निकालते हैं हम, यहाँ पर निकालते हैं क्लास मार्क। क्लास मार्क जिसको आप किससे डिनोट करते हो, एक्स आई से। तो वो कैसे निकलता है, वो इन दोनों का सम करते हैं और उसका हाफ करते हैं। तो इलेवन और थर्टीन कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर का हाफ करेंगे तो कितना आ जाएगा, ट्वेल्व। या फिर ऐसे समझ लो इन दोनों के बिल्कुल मिडिल वैल्यू, ऐसे इन दोनों को प्लस करके जब इसका हाफ करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, फोर्टीन। इन दोनों का बिल्कुल बीच का नंबर सिक्सटीन, इन दोनों के बीच में आएगा एटीन, फिर यहाँ पर आएगा ट्वेंटी, फिर आएगा ट्वेंटी टू और फिर क्या आएगा ट्वेंटी फोर। क्लास मार्क आ गए। उसके बाद क्या निकाल लेते हैं अब हम, अब हम निकाल लेते हैं F I into X I. ठीक है, मैं आपको डायरेक्ट मेथड से बता रहा हूं, आप चाहो तो दूसरे वाले मेथड्स भी लगा सकते हो अगर आपको ये कैलकुलेशन जो है इनकी मल्टीप्लीकेशन करने में दिक्कत आती है तो। तो अब हम क्या करते हैं, इनकी मल्टीप्लाई करते हैं एक एक करके। तो सेवन की मल्टीप्लीकेशन किसमें होगी, ट्वेल्व में, सिक्स की मल्टीप्लीकेशन होगी फोर्टीन में, नाइन की मल्टीप्लीकेशन होगी सिक्सटीन में, थर्टीन की होगी एटीन में, एफ की ट्वेंटी में होगी, फाइव की होगी ट्वेंटी टू में और फोर की होगी किसमें, ट्वेंटी फोर में। और ये लिखने की जरूरत नहीं है, आप चाहो तो डायरेक्ट जो भी मल्टीप्लीकेशन करके आ रहा है उसको लिख लेना। तो देखो अब, अब इनकी मल्टीप्लीकेशन करते रहते हैं एक एक करके।
ट्वेल्व सेवन जा कितने होते हैं? एट्टी फोर। फोर्टीन सिक्स जा होते हैं एट्टी फोर। उसके बाद सिक्सटीन नाइन जा वन हंड्रेड फोर्टी फोर। फिर थर्टीन के एट्टीन में कर लेते हैं तो एट्टीन थ्री जा हो गया फिफ्टी फोर का फोर और कैरी कितना बचा? कैरी बचा फाइव। और फिर एट्टीन वन जा एट्टीन और फाइव कितने हो गए? एट्टीन और फाइव हो गए ट्वेंटी थ्री। उसके बाद एफ की जब ट्वेंटी में करेंगे तो आ जाएगा ट्वेंटी एफ। ट्वेंटी टू की फाइव में करेंगे, फाइव टू जा टेन का जीरो, कैरी वन, फाइव टू जा ten and one, eleven. Twenty four four जा कितना हो जाएगा? Ninety six. अब इन सब का क्या कर लेते हैं? सम। इधर की तरफ क्या निकालेंगे? इनका सम, और इधर निकालेंगे हम किसका सम? इन दोनों, इन सब का। तो यहाँ पर हम रखते हैं क्या? सिग्मा एफ आई, उसकी वैल्यू निकालेंगे। और यहाँ पर क्या निकालते हैं? यहाँ पर हम निकालते हैं sigma F I X I. तो यहाँ पर ये ट्वेंटी एफ जो है ये तो प्लस होगा नहीं, क्योंकि ये तो इसके जैसी लाइक टर्म है नहीं, तो ट्वेंटी एफ को तो हम पहले ही लिख लेते हैं। इन सब का सम कर लो आप, eighty four, eighty four, one forty four, two thirty four, one hundred ten और नाइन्टी सिक्स, जो कि आया कितना? सेवन हंड्रेड फिफ्टी टू। यहां पर ही लिखे देता हूं सेवन हंड्रेड फिफ्टी टू, ठीक है। अब इसके बाद क्या करते थे हम, तो मीन का फॉर्मूला आपको पता ही है, हम लगा रहे हैं डायरेक्ट वाला फॉर्मूला, तो बाय डायरेक्ट मेथड हम सॉल्व करेंगे इसको। उसके अंदर मैंने आपको बताया था कि मीन इक्वल टू क्या होता है। तो मीन का सिंपल फॉर्मूला होता है इसके अंदर कि हमारा जो sigma F I X I होता है, मतलब sum of all observations upon total number of observations, उसी वाले से ये बन, बना था, मैंने आपको इंट्रोडक्शन में भी बताया था। तो यहाँ पर देखो अब हमारे पास मीन जो है, ये तो क्वेश्चन में पहले से ही गिवन है, यहाँ पर बताया ना मीन पॉकेट अलाउंस कितना दे रखा है 18, तो यहाँ पर मीन की जगह पर कितना आ जाएगा 18। उसके बाद sigma F I X I वो अभी हमने निकाला है, वो कितना है, वो है twenty F plus seven five two, और इसके अपॉन में सिग्मा एफ आई वो कितना है, इन सब का सम कर लो, तो सेवन और सिक्स कितने हो गए, सेवन और सिक्स हो गए थर्टीन, इन दोनों को प्लस करके थर्टीन आ गया, और थर्टीन और थर्टीन हो गए ट्वेंटी सिक्स, और ये नाइन है और ये भी नाइन है, तो नाइन और नाइन एटीन, एटीन और ट्वेंटी सिक्स कितने हो जाएंगे, तो एटीन और ट्वेंटी सिक्स हो गया फोर्टी फोर, तो ये हो गया फोर्टी फोर प्लस ये वाला एफ, ठीक है, इस तरीके से हमने प्लस कर लिया। तो यहाँ पर आप क्या लिख सकते हो, फोर्टी फोर प्लस एफ। अब ये न्यूमरेटर से इधर भेजो, एटीन के मल्टीप्लीकेशन में क्या आ जाएगा, फोर्टी फोर प्लस एफ, और इधर क्या बचा, twenty F plus seven five two. अब एटीन के अंदर मल्टीप्लीकेशन होगी दोनों में, तो एटीन की पहले फोर्टी फोर में कर लेते हैं, तो एटीन फोर जा सेवेंटी टू का टू, कैरी सेवन, फिर एटीन फोर जा सेवेंटी टू और सेवन कितने हो गए, सेवेंटी टू और सेवन हो गए सेवेंटी नाइन, और प्लस फिर एटीन की मल्टीप्लाई एफ में करेंगे तो eighteen F equal to twenty F plus seven hundred fifty two. जो, अ, सिंपल डिजिट्स दे रखे हैं, उनको एक तरफ़ कर लो एफ़ वाले एक तरफ़ कर लो। तो seven ninety two minus seven fifty two equal to twenty F minus eighteen F इसमें से इसको माइनस करो, टू में से टू गया ज़ीरो, नाइन में से फाइव गया फोर, सेवन में से सेवन गया तो ज़ीरो, इसमें से इसको माइनस करोगे तो टू एफ़, ये टू चला जाएगा इसके डिवाइड में, और जब इससे इसको कैंसिल करोगे तो ट्वेंटी आ जाएगा क्या एफ़। तो इसका मतलब जो मिसिंग फ्रीक्वेंसी है वो कितनी है? ट्वेंटी, जो इसको इसने किससे बनाकर दी थी? एफ़ बताया था। तो एफ़ की वैल्यू हमने निकाल ली, मिसिंग फ्रीक्वेंसी इसके अंदर निकालनी थी। तो ये मैंने आपको डायरेक्ट मेथड से बताया, इसके अंदर सिंपल कुछ नहीं है, बस सीधी सीधी मल्टीप्लिकेशन थी और एडिशन था। करने को आप इसको और मेथड से भी करोगे तब भी यही आएगा, बस उसके अंदर ये वाले जो ब्लॉक्स हैं ये बढ़ जाएँगे बस। ठीक है, जो मुझे सबसे सही, जो सबसे आसान वाला मेथड लगा मैंने उससे करा दिया है। अब भी अगर इसमें कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ लेना, और नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं।